इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Hifenac-D Tablet एक संयोजन दवा है जिसका उपयोग जोड़ों और मांसपेशियों को प्रभावित करने वाली स्थितियों में दर्द, सूजन और सूजन से अल्पकालिक राहत के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में रासायनिक संदेशवाहकों को अवरुद्ध करके काम करता है जो हमें बताते हैं कि हमें दर्द है। यह संधिशोथ और पुराने ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी स्थितियों में दर्द को दूर करने में मदद कर सकता है। दर्द निवारक दवाओं के साथ इस दवा में सेराटियोपेप्टिडेज नामक एक सक्रिय घटक भी होता है, जो एक एंजाइम है जो समग्र उपचार प्रक्रिया को बढ़ावा देता है और वसूली को गति देता है। इसे सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए निर्धारित किया गया है। आवश्यकता से अधिक या अधिक समय न लें क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है। सामान्य तौर पर आपको कम से कम समय के लिए काम करने वाली सबसे कम खुराक लेनी चाहिए। यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बेहतर, अधिक सक्रिय जीवन की गुणवत्ता प्राप्त करने में मदद करेगा। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Hifenac-D Tablet को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। Hifenac-D Tablet तीन दवाओं का संयोजन होता है: एसिक्लोफेनाक, पैरासिटामोल और सेरेटियोपेप्टाइडेज। एसिक्लोफेनाक एक गैर स्टेरायल विरोधी भड़काऊ दवा यानी कि एनएसआईडी है और पैरासिटामोल एक ज्वरनाशक यानी कि बुखार कम करने वाला है। वे मस्तिष्क में कुछ रासायनिक संदेशवाहकों की रिहाई को अवरुद्ध करके काम करते हैं जो दर्द और बुखार का कारण बनते हैं। सेरेशियोपेप्टाइडेज एक एंजाइम है जो सूजन की जगह पर असामान्य प्रोटीन को तोड़कर काम करता है और उपचार को बढ़ावा देता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।